नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है भक्ति मंत्र में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मेरे चैनल पे पूजा पाठ और धर्म से रिलेटेड वीडियो आते हैं। मैं अपने वीडियो में बताती हूँ कि भगवान की पूजा इस तरह से करें, इस तरह से नहीं करें, ये गलती ना करें, वो गलती ना करें। मैं हमेशा ये सारी चीज़ें बताती हूँ। साथ ही मैं आपको उपाय भी बताती हूँ। बहुत सारे वीडियो हैं जिसमें मैं उपाय बताती हूँ कि अगर ये परेशानी है तो ये उपाय करें, वो परेशानी है तो वो उपाय करें। तो दोस्तों, आज मैं आपको यही बताऊंगी कि मैं जो भी वीडियो शेयर करती हूँ उन सब चीज़ों पे मैं कितना अमल करती हूँ, क्या मैं उन सब चीज़ों को मानती हूँ कि नहीं मानती हूँ। तो देखिए, सबसे पहली बात कि भगवान को हमने नहीं देखा है, किसी ने भी नहीं देखा है। जो हमारे वेद शास्त्रों में, ग्रंथों में बताया गया है कि भगवान ऐसे दिखते हैं, भगवान वैसे दिखते हैं, भगवान मुरली बजाते हैं, भगवान मोर पंख लगाते हैं, भगवान इस तरह से बैठे हैं, लक्ष्मी माता ऐसे बैठी हैं, ऐसे धन की टोकरी ली है, ये सारी चीज़ें जो हमारे शास्त्रों में बताया गया है उसी को लेकर हम अपने मन में ये धारणा बना लिए हैं कि हाँ, भगवान ऐसे दिखते हैं, लक्ष्मी जी हैं तो वो गहनों से लदी दिखेंगी, और भगवान कृष्ण हैं तो मुरली बजाते दिखेंगे, और भगवान शंकर हैं तो नाग लपेटे दिखेंगे। पर रियलिटी में तो हमने नहीं देखा है ना कि भगवान कैसे दिखते हैं। ठीक इसी प्रकार हमारे जो चार वेद हैं, जिसमें ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद हैं, इन वेदों में बताया गया है कि अगर ये परेशानी हो तो ये कार्य करने से, ये उपाय करने से ये परेशानियां दूर होती हैं। तो उसी चीज़ को हम मानते हैं। और अब इसके पीछे एक और लॉजिक है दोस्तों। जो भी हमारे वेद शास्त्रों में बताया गया है, जो भी उपाय बताए गए हैं, जो भी टोटके बताए गए हैं, जो भी पूजा पाठ करने की विधि बताई गई है, उन सभी चीज़ों के पीछे कुछ न कुछ साइंटिफिक रीजन होता है, तभी वो बताया गया है। मान लीजिए, जैसे एग्जाम्पल मैं आपको बता रही हूँ कि भगवान शिव को दूध चढ़ता है। बीच में ये बहुत मुद्दा उठा था कि भगवान शिव को दूध चढ़ा के दूध वेस्ट करना है, इससे क्या होगा। फिर बाद में सभी को पता चला कि इसके पीछे क्या लॉजिक है। इसके ऊपर भी मेरी एक वीडियो आई थी कि भगवान शिव को दूध चढ़ाना चाहिए कि नहीं चढ़ाना चाहिए। वही दूध वेस्ट करने से अच्छा है कि किसी बच्चे को दे दो, कोई भूखा है उसे दे दो। लास्ट में क्या हुआ, लास्ट में सभी को पता है कि उसके पीछे कुछ न कुछ साइंटिफिक रीजन था। और इसी प्रकार से बहुत सारी चीज़ें ज्योतिष शास्त्र में बताई गई हैं जिसके पीछे कुछ न कुछ लॉजिक होता है। मान लीजिए कल मेरी एक वीडियो आई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि अगर बुरे सपने आते हैं तो कपूर जला के पूरे घर में दिखाइए। मैंने उपाय बताया था, सपने आ रहे हैं तो कपूर जलाने से क्या होगा, ऐसा भी बोल सकते हैं, सोच सकते हैं लोग, लेकिन इसके पीछे भी साइंटिफिक रीजन है। इसके पीछे ये रीजन है कि अगर हम कपूर जला के पूरे घर में दिखाते हैं आप दिन में रात में कभी भी कपूर जला के पूरे घर में आप दिखाएंगे तो उससे आपके घर का वातावरण शुद्ध हो जाएगा, पवित्र हो जाएगा और जो भी आपके घर में इंसेक्ट है, बैक्टीरिया है, वो सब खत्म हो जाएंगे। इसके साथ ही कपूर में से भीनी भीनी सी खुशबू आती है जो आपके पूरे घर का माहौल ही चेंज कर देगी। वो खुशबू इतनी अच्छी और पवित्र होती है कि उससे आपका माइंड बिल्कुल फ्रेश हो जाएगा। तो इस तरह से अगर आप कपूर जला के पूरे घर में दिखाएंगे तो पॉजिटिविटी आएगी आपके घर में, सकारात्मक ऊर्जा आपके घर में आएगा। इससे आपका मन मस्तिष्क शुद्ध होगा और अच्छी नींद आएगी, और अच्छी नींद आएगी, गहरी नींद आएगी तो सपना देखने का सवाल ही नहीं उठता। तो दोस्तों, इस तरह से अगर जो भी उपाय बताए जाते हैं उसके पीछे कोई ना कोई साइंटिफिक रीजन होता है और मैं इन सब चीज़ों को मानती हूँ। मैं मानती हूँ कि अगर बच्चों को नज़र लगता है, आपने भी नोटिस किया होगा कभी ना कभी कि बच्चों को नज़र लगती है, नज़र उतारते हैं, नज़र झाड़ते हैं, ये सब कुछ कुछ बातें सही होती हैं। लेकिन बहुत ज़्यादा अंधविश्वास में फंसना, भूत प्रेत पकड़ लिया, किसी ने भूत कर दिया, किसी ने मार दिया, किसी ने, मतलब ये संभव नहीं है। आप खुद भी सोच सकते हैं कि जन्म और मृत्यु इंसान के वश में नहीं है, वो सिर्फ भगवान के वश में है। किसी भी इंसान में इतना दम नहीं है कि कोई भी भूत प्रेत करके किसी को मार सकता है, इतनी हिम्मत किसी में भी नहीं है और ये संभव नहीं है। ये अंधविश्वास है। अगर आपसे कोई बोले कि हाँ उन्होंने भूत कर दिया और वो मर गए, तो ये संभव नहीं है। अब रही बात भगवान की, आप भगवान को मानते हैं कि नहीं मानते हैं? देखिए, जहाँ तक मेरी बात है, मैं भगवान को मानती हूँ, मैं भगवान में भरोसा करती हूँ और उसके पीछे भी मैं आपको रीज़न बताऊँगी कि एक बार मेरे साथ मेरी ज़िंदगी में बहुत बुरा हुआ, बहुत बुरी परिस्थिति से मैं गुजर रही थी। उस टाइम सिर्फ मेरे मुंह पे भगवान का नाम था। वो 3 दिन मैंने कैसे बिताए मुझे अभी भी याद नहीं है कि वो दिन मेरे कैसे बीते थे और क्या हुआ था। मेरे माइंड में बिल्कुल ब्लैंक हो गया है वो कि उस दिन हुआ क्या था। वो 3 दिन मैं अपनी ज़िंदगी के बहुत कठिन थे मेरे लिए। मैं मेंटली तो डिस्टर्ब थी ही और बीमार भी थी, एडमिट भी थी और सबसे ज़्यादा दिमागी तौर पे मैं डिस्टर्ब थी उस टाइम। उस टाइम एक चीज़ मेरे पास थी और वो थे भगवान। भगवान का मैंने ध्यान किया, बाकी मुझे अपने बच्चे तक का भी याद नहीं था। उस सिचुएशन में सिर्फ मैंने भगवान का नाम लिया और मेरे वो दुख कटे। मुझे लगता है कि जब हम भगवान की पूजा करते हैं, भगवान का ध्यान करते हैं और जब हमारे जीवन में कोई समस्याएं आती हैं, कोई भी समस्या आती है, उस टाइम सभी अपने होते हैं। लेकिन लास्ट में जब हम हार के भगवान के पास जाते हैं ना, भगवान के मंदिर में जाते हैं, भगवान की शरण में जाते हैं, तो उसके बाद हमें हमारे अंदर सकारात्मक ऊर्जा देखने को मिलती है।
उस टाइम हमें लगता है कि कोई हमारा सहारा बन गया, और मुझे ऐसा फील होता है और इसीलिए मैं भगवान को मानती हूँ और भगवान को भी मानती हूँ, पूजा पाठ को भी मानती हूँ। पूजा हम करते हैं, हम मंत्र का उच्चारण करते हैं, उसके पीछे भी कोई ना कोई साइंटिफिक रीजन है। अगर हम किसी मंत्र का उच्चारण करते हैं, आपने नोटिस किया होगा सारे मंत्र संस्कृत में होते हैं। हमारे संस्कृत का जो भी हम मंत्र उच्चारण करते हैं उससे हमारी आवाज़ में, हमारे कंठ में वाइब्रेशन होता है, जिससे हमारा मन मस्तिष्क दोनों ही स्वस्थ होता है। सीधे सीधे तौर पे अगर कहा जाए तो भगवान की पूजा पाठ करना मेडिटेशन है, एक पॉजिटिविटी है जो हमें हमारी ज़िंदगी में हर जगह सपोर्ट करती है, हमारे दुख में भी सपोर्ट करती है, हमारे सुख में भी सपोर्ट करती है। पर अक्सर ऐसा देखा जाता है कि जब हम सुखी रहते हैं, खुश रहते हैं, हमारी ज़िंदगी में कोई परेशानी नहीं रहती है, तो हम भगवान को नहीं याद करते हैं। लेकिन जब बुरे दिन आते हैं तो ऑटोमेटिक हमारा ध्यान भगवान की तरफ जाता है। दोस्तों, मैं आज वही बात बताऊंगी जो मैंने खुद नोटिस किया है। मुझे लगता है जब कभी हमारी ज़िंदगी में बुरे दिन आते हैं, हमारा कुछ बुरा होता है, तो कुछ दिनों के लिए भगवान से हमें नाराज़गी हो जाती है। मेरे साथ ऐसा हुआ था। भगवान की पूजा मैं बहुत अच्छे से करती थी, पर जब मेरी लाइफ में मुझे प्रॉब्लम हुई और मैं बहुत ज़्यादा दुखी हुई, तो कुछ दिन 2-3 महीने में भगवान से नाराज़ थी और मेरा बिल्कुल पूजा पाठ में मन नहीं लगता था, भगवान से भरोसा ही उठ गया था। लेकिन फिर कुछ टाइम बाद धीरे धीरे फिर से उतना ही लगाव मुझे भगवान से हो गया। तो मैं मानती हूँ कि ये सही है, भगवान है जो हमें हमेशा हमारे साथ रहते हैं, हमें पॉजिटिविटी देते हैं, सकारात्मक ऊर्जा देते हैं। जो हमारे माइंड में कभी किसी बात को लेकर नकारात्मकता आती है, वही हमारे भूत प्रेत हो जाते हैं। लेकिन मैं आप सभी से कहना चाहूँगी कि प्लीज़ आप अंधविश्वास में ना पड़ें। ये संभव नहीं है कि किसी के बुरे दिन आ गए हैं तो ये तंत्र मंत्र कर देंगे तो अच्छे दिन आ जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। आप अपने कर्म करते रहिए, कर्म करने के हिसाब से आपको फल मिलने वाला है। अगर आप किसी के लिए कुछ अच्छा कर रहे हैं तो आपके लिए भी कहीं ना कहीं कुछ अच्छा हो रहा है। इन चीज़ों को आप मानें। बाकी ये कभी न माने कि लंबा सिंदूर लगाएंगे तो आयु बढ़ जाएगी, ऐसा पॉसिबल नहीं है। अगर आप ऐसा सोचते हैं कि लंबा सिंदूर लगाएंगे, पूरा मांग भर के लगाएंगे तो पति की आयु लंबी हो जाएगी, तो ऐसा मुझे नहीं लग रहा है कि हो सकता है। ठीक है, शास्त्रों वेदों में बताया गया है, इन सब चीज़ों को लोग मानते हैं।
बहुत से लोग मानते हैं, बहुत से लोग नहीं मानते हैं, पर मुझे ऐसा लगता है कि लंबे सिंदूर लगाने से अगर आयु बढ़ती तब तो लोग पीछे तक लगा लेते। जब बच्चा जन्म लेता है उसी टाइम से निश्चित है कि वो कितनी आयु लेकर आया है, उसमें किसी का बस नहीं चल सकता है और ये संभव नहीं है। जन्म और मृत्यु किसी के हाथ में नहीं है, जो होना है तय है, वो होकर ही रहेगा। हाँ, ज्योतिष शास्त्र में, वेद पुराण में बताया गया है, कुछ चीज़ों को पॉजिटिव रखने के लिए बहुत सारे उपाय बताए गए हैं जिससे इंसान जीवन में कभी हार न माने और प्रेरणा मिलती रहे, वो आगे बढ़ता रहे। और सजने संवरने की जहाँ तक बात हुई कि सज संवर के रहना चाहिए, ये सब चीज़ें इसलिए बनाया गया है कि मन मस्तिष्क दोनों खुश रहेगा। अगर महिलाएं घर में सज संवर के रहेंगी, सुंदर बन के रहेंगी, मेकअप सेकअप करके रहेंगी, तो घर का वातावरण अच्छा बना रहेगा, घर में खुशहाली रहेगी, पति भी खुश रहेगा, बच्चे भी खुश रहेंगे और वो खुद भी खुश रहेगी। इन सब चीज़ों को लेके ये बनाया गया है। तो दोस्तों, ये तो थी मेरी बातें कि मुझे ऐसा फील होता है। अब आप लोगों को क्या लगता है आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर मैंने कुछ गलत बोल दिया है तो भी आप बताएं कि हाँ ये चीज़ गलत है, तो मैं उसको मानने के लिए भी तैयार हूँ। तो आप अपनी राय बताइए ज़रूर कमेंट करके कि क्या सही है और क्या गलत है। मुझे जहाँ तक लगता है मैंने अपनी राय आप लोगों के साथ शेयर किया है। और मिलते हैं कुछ और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।